मेरा ना प्रविंट सिंग राजपरोईते और आज के वीडियो में अपने देखने वाले हैं रेड ब्लाग ट्री के कुछ केसे यानि क्या जब भी आप किसी भी रेड ब्लाग ट्री को आपको अपको अप्लाए करने का जरूत पड़ जाए ठीक है तो यह operations किस तरीकी से apply करना है और यह क्या होते हैं वो मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ इससे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि red black tree का जो basic concept है वो मैंने channel पर upload कर दिया है अगर आपने basic नहीं देखा हुआ है तो आप वो जाके एक बार देख लो उसके बाद में अगर आप यह cases देखते हो तो आपको इसके questions को काफी आसाने से solve कर सकते हो ठीक है तो आज की वीडियो का topic है red black tree के कुछ cases इसमें आपको 4 case आते है इसके अलावा को और case नहीं आता है आपके खारी चाहरी case आते है कौन सा है पहला है आपका LL दूसरा है आपका LR तीसरा है आपका RR और चौधर आपका RL नाओ इसमें आपका जो double L और double R है वो आपका कहा रहेगा single rotation उसको क्या बोलते है अगर reverse म कैसे perform करना है वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपके single rotation कौन सा वाला आपका LL यानि क्या हुआ left left case ठीक है ना यह LL का मतलब क्या होता है exactly कि किसी भी root के अगर left के left में अगर आपका किसी भी node को insert करते हो तो वहाँ पर हम क्या करते है LL case को apply करते है ना वह LL case कब apply होता है अब आपको यहां पर सामय के example है उसके basis पर आपको पूरा concept clear हो जाएगा ना मानलो यह आपका root है ठीक है अब क्या बोले LL बोले है नहीं left of left तो root के left के left में मैंने क्या किया आप नोड को insert किया ठीक है तो आप देखोगे तो यह आपका यह क्या हो गया child node हो गया य अब जो नाय node insert किया वो तो आपका by default के आने वाला है red होने वाला है तो देखो यहां पे कभी भी आपका दोनो red color आपके node आपके साथ में नहीं आने चाहिए अगर ऐसा कुछ condition है तो आपको LL case को perform करना पड़ते है अब LL case apply कैसे करते है यह आपको यह मैं आपको बताने आपको आपको एक rotation आपको परफॉर्म करना action कैसे करेंगे यहां नहीं क्या करना आपको यहां पर चाहिए पूरा एक आपको left to right में आपको rotation देना है मतलब क्या हो जाएगा एक एक जो node है वो उपर की तरफ होके right में आजाएंगे कैसे आएंगे X आजाएगा P की जग़र पे P आजाएगा G की जग़र पे G आजाएगा अपना U की जग़र पे और U आजाएगा उसके नीचे वह आजाएगा तरफ है तरफ देखो X के T1, T2, X के T1, T2 आ गए ना जब भी P ऊपर move करेगा तो इसका जो T3 है वो G के साथ में आ जाएगा यहां पर T3 G के साथ में आगे अपना T3 और यह बन गए मेरा T4 and T5 तो अब यहां पर आपका देखोगे तो यहां पर आपका देखो Black, Red, Black, Red, Red, Black हुआ क्लियर अच्छे से तो यानि क्या होता है यहां पर Red, Black, T3 क्या होता आपका कि जो भी Nodes है वो हमेश जा तो Black, Black होगा चलेगा Red, Red नहीं होना चाहिए Red, Black भी चलेगा, Black, Red भी चलेगा लेकिन क्या condition है कि आपका Red, Red साथ में Nodes कभी नहीं आने चाहिए वह अखले अच्छे से यह था कि आपका LL Case, अब आते हैं Second Case, कौन सा वाला LR Case, इसको बोलता हम क्या Double Rotation, क्यूँ, यह मैं आपको भी Example में बताता हूँ, कैसे बताना देखुए Now, LR मतलब क्या हुआ Left of Right, यानि Root के या आपका Root, Root के Left के, Right में आपने Node आड़ किया, ठीक है, तो Parent आपका Red है, और आपका जो Child है, वो भी Default Red है, तो यहाँ पर अगें कंडिशन के आगें, दोनों Red साथ में आगें, तो यहाँ यहाँ पर मुझे क्या करना है LR Case को में Action को Perform करूँ हूँ, कैसे करना है, यह मैं आपको बताता हूँ, Now, LR जब भी आप Operation Perform करते हो, तो वहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक है, जो आपको बता होने चाहिए, इससे आपका Question और भी Easy हो जाएगा, कैसे, जब भी LR Operation करोगे, वहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है RR Operation करना है, फिर LL Operation करना है, ठीक है, Now, यह RR का है, वो आपको इसमें बताता हूँ, जब भी आप RR Operation करोगे, तो वहाँ पर आपको Root को Include नहीं करना है, किसमें किसी परफॉर्म करना है, एक्षन, Only Parent and Child के अंदर, यानि क्या करना है, RR मतलब क्या करना है, आपको एक Right से Left की तरफ आपको एक Rotation देना है, यानि क्या क्या हो जाएगा, यह Child है, Child से घूमके ऐसे आ जाएगा, मतलब X आ जाएगा उपर P आ जाएगा उसके नीचे, तो देखो यहाँ पर मेरा Root as it is है, अब देखो X आ गया P की जगह पर, और P आ गया उसके नीचे, हुआ clear और U mirror एगा as it is, जैसी मेरा RR operation परफॉर्म हो गया, अब मैं क्या करूँगा, जो नया आपका intermediate रहेगा, यहाँ पर tree, उसके अंदर आपको LL operation परफॉर्म करना है, जब LL operation परफॉर्म करोगे, वहाँ पर आपका root को आपको include करना है, और P से लेके पूरा आपको एक clockwise एक, आपको क्या करना है, आपको rotation देना है, मतलब क्या हो जाएगा? P आ जाएगा X की जगा पर, X आएगा G की जगा पर, G आएगा U की जगा पर, और U आएगा उसके निचे, तो देखोई, यह आगया P, X की जगा पर, X आगया मैं आगे आपको कि रूट के राइड के राइड में अपना नोट insert करते और वहाँ पर आपके दोनों नोट पैरेंट और चाइल जो आगे रेट होते हैं वहाँ पर आपको आरर केस को perform करना है इससे पहले मैं आपको अलर हमें ही है तो वहां पे आपका double rotation होलता है लेकिन यहां पे कि आपकासि सिंगल rotation ठीक तो कैसे होका है यहां पे आरार करना मतलब क्या हुआ कि रूट को इंक्लूड करना होगा तो अगर आपको यह बाइन नोग्ण करना तो एक बात का नोट कर सकते हो कि जब भी single परफॉर्म करते हैं तो वहाँ पर आपको root को include करना होता है और जब double rotation action perform करते हो तो वहाँ पर आपको पहले root को exclude करना है फिर इसको include करना है ठीक है अब आते हैं इसके case के उपर तो आरा मतलब क्या हुआ right to left करना है तो x आएगा p की जगापे, p आएगा g की जगापे, g आएगा u की जगापे और u आएगा उसके नीचे है तो देखो x आगया p, g and u हुआ clear अच्छे से अब आजाओ fourth वाले case पे ना fourth इस आपको क्या बोलता है कि rl case यानि क्या हुआ root के right के left में तो आप देखो कि root के right के left में नोड को add किया है ना दोनों मेरे क्या हो रहे है red, red case हो जा रहे है again तो यहापे again में क्या करूँगा rl case को perform करूँगा, अब rl case को जब आप पर perform करों यहापे तो यहापे again आपको एक छोटी सी trick ध्यान में रखनी क्या करना है, जब भी rl case होका महापे आपको पहले ll करना है फिर आपको rr करना है, जब इससे पहले आपका बहुत है था, अब आते है question के उपर, यहापे आपको रोट को include नहीं करना है, क्योंकि यह आपका double rotation है ठीक है तो पहले parent और child में सिर्फ आपका action perform होगा तो यहाँ पर क्या करना right to अभी क्या होना left बोला ना तो left to right आएंगे हम यहाँ पर तो x आजएगा उपर P आएगा उसके नीचे तो यहाँ गया x यहाँ पी नीचे वहाँ clear अब क्या करेंगे root को include करेंगे और एक whole rotation अपन right to left लेगे जाएंगे क्योंकि हम यहाँ पर आरार कर रहे हैं आरार करेंगे तो P आएगा x पर x आएगा g पर gi आएगा u पर u आएगा उसके नीचे तो यहाँ आगे देखो P x g u होगे clear अच्छे से तो यह था क्या आपके 4 cases कौन कौन से एलल, एलार, आरार और आरल इसी तरीके से आपके यह सारे cases aviate tree के भी है same to same है वहाँ पे आपको यही operations होंगे और red black tree में भी आपको same operations है तो thank you so much वीडियो देखने के लिए अपको वीडियो अच्छा लागा तो like कर दो कमेंट कर दो सब्सक्राइब कर दो अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना भूलना मत और बेल एंगर प्रेस करना भूलना मत तेंक्यू सो मच have a nice day